आज की रेसिपी है हरी प्याज और आलू की सब्ज़ी। तो हेलो फ्रेंड्स, मेरे channel cooking with Urmi blog में आप सबका स्वागत है। तो आज मैं हरी प्याज और आलू की सब्ज़ी बनाने वाली हूँ। तो इसके लिए चार आलू और ये ढाई सौ ग्राम के करीब प्याज है। तो सबसे पहले हम प्याज को काट लेते हैं। तो प्याज को पानी से अच्छी तरीके से धोकर साफ़ कर लें और इसके बाद इसके आगे वाला जो जड़ होता है उसे आप काट कर अच्छी तरीके से हटा लें। तो प्याज को अच्छी तरीके से साफ़ कर लेना है। उसके बाद पानी से अच्छी तरीके से धोकर साफ़ करके ही आप काटें। तो इस तरीके से इसका आगे वाला पार्ट काट कर हटा लेना है। फिर हम इसे छोटे छोटे टुकड़ों में इस तरीके से काट लेंगे। तो इसी प्रोसीजर के साथ हम बाकी के प्याज भी काट कर तैयार कर लेंगे। तो ऐसे ही छोटे छोटे टुकड़ों में काट लेना है। तो इस तरीके से हम सारे प्याज को काट कर तैयार कर लेंगे। तो देख सकते हैं काफ़ी अच्छी तरीके से कट गई है। तो सारे प्याज मैंने काट लिया है और इसके बाद हम लेंगे ये आलू। आलू को छील कर इस तरीके से काट लेना है क्यूब्स आकार में। तो दोनों रेडी है। तो चलिए फटाफट से सब्ज़ी बनाना स्टार्ट करते हैं। तो सब्ज़ी के लिए दो बड़े चम्मच के करीब हम तेल डालेंगे पैन या कढ़ाई में, आप जिस चीज़ में भी बनाना चाहते हैं, और तेल को गर्म होने देंगे। तो तेल जब गर्म हो जाएगा तब हम इसमें ये आलू डाल देंगे और आलू को हम डीप फ्राई कर लेंगे। तो आलू को भी अच्छी तरीके से पानी से साफ़ कर कर धो लेना है और इसके बाद इसका पानी निकाल लेना है और इसके बाद ही इसे आप फ्राई करें। तो प्याज को सॉरी आलू को ज़्यादा गोल्डन कलर आने तक नहीं फ्राई करना है, डीप फ्राई करना है। हल्की सुनहरी गोल्डन कलर आ जाएगी तब हम इसे निकाल लेंगे एक प्लेट में, जैसे कि आप देख पा रहे हैं। तो इससे ज़्यादा हम नहीं पकाएंगे, डार्क गोल्डन कलर आने तक नहीं पकाना है, लाइट गोल्डन कलर आने तक ही हमें इसे पकाना है। तो बस आलू हमारी फ्राई हो गई है। तो इसी तेल में हम पकाएंगे सब्जी। तो ये तेल बहुत है। तो इसी तेल में आधा चम्मच के करीब हम जीरा डालेंगे और जीरा को चिटकने देंगे गोल्डन कलर आने तक। जब जीरा गोल्डन कलर आने तक चिटक जाएगी तब हम इसमें प्याज और कटी हुई हरी मिर्च डालेंगे। तो तीन से चार कटी हुई हरी मिर्च ली हूँ और एक मीडियम साइज़ का प्याज जिसको हमने चॉप कर लिया है। तो दोनों को हम फ्राई कर लेंगे दो से तीन मिनट के लिए। तो तब तक हम इसमें डाल देते हैं एक चम्मच भरकर Adrak,lahsun कूटा हुआ, या आप पेस्ट भी डाल सकते हैं। तो मैं कूट के ही डाली हूँ, आप चाहे तो उसे पीस के एक चम्मच डाल सकते हैं। और इसे चलाते हुए हम दो से तीन मिनट तक फ्राई कर लेंगे ताकि हमारा प्याज भी सॉफ्ट हो जाए और Adrak,lahsun का कच्चापन भी निकल जाए। तो देख सकते हैं दो से तीन मिनट बाद हमारा प्याज अच्छी तरीके से फ्राई भी हो गया है, लाइट गोल्डन कलर भी आ गया है। तब हम इसमें डालेंगे एक बड़ा साइज़ का टमाटर या दो छोटा साइज़ का टमाटर, उसे आप चॉप कर लें, यानी काट लें और फिर डाल लें और इसे चलाकर मिक्स कर लेंगे। तो टमाटर को गलने के लिए हम थोड़ा सा नमक डाल लेंगे, एक चौथाई चम्मच के करीब, और कुछ मसाला तो एक चम्मच Dhaniya powder, आधी चम्मच Haldi powder और आधी चम्मच Lal mirch powder और ये आधा चम्मच हम इसमें गरम मसाला डालेंगे। फिर हम सारे मसाले को अच्छी तरीके से मिक्स कर लेंगे प्याज टमाटर में और कुछ सेकंड के लिए हम ऐसे ही चलाते हुए भून लेंगे मसाले को, ताकि मसाले का कच्चापन निकल जाए। तो बस ऐसे ही चलाते हुए मिक्स कर लेना है और इसमें हम थोड़ा सा पानी डालेंगे ताकि जो मसाला और प्याज टमाटर है हमारा अच्छी तरीके से पक जाए। यानी खाने वाला चम्मच से चार चम्मच डाल सकते हैं पानी। तो बस पानी डालने के बाद इसे चलाकर मिक्स कर लेना है अच्छे तरीके से और फिर हम इसे ढक कर तीन से चार मिनट तक मीडियम फ्लेम पर पका लेंगे। हाई बिल्कुल नहीं पकाना है, नहीं तो आपका मसाला जल सकता है। लो मीडियम फ्लेम पर ही आप पकाएं और तीन से चार मिनट बाद आप देख सकते हैं मसाला जो है हमारा तैयार है, अच्छी तरीके से भुन भी गई है। अगर आपको लगे कि टमाटर थोड़ी खड़ी खड़ी है तो आप इसे करछल की सहायता से मैश भी कर सकते हैं और इसे चलाते हुए कुछ सेकंड पका लें। और मसाला अच्छी तरीके से हमारा भुन गया है, देख सकते हैं मसाले से ऑयल रिलीज भी हो रहा है। तब हम इसमें डालेंगे कटा हुआ हरा प्याज। तो ये सारा प्याज हम डाल लेंगे क्योंकि सर्दियों के मौसम में ये प्याज हेल्दी भी रहता है खाना, हरा प्याज, और खाने में भी बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगती है अगर आलू के साथ आप इस तरीके से बनाइएगा तो। प्याज डालने के बाद मसाले में अच्छी तरीके से प्याज को मिक्स कर लेंगे और ज़रूर ट्राई कीजिएगा एक बार, बहुत ही ज़्यादा यमी और टेस्टी लगती है ये हरी प्याज की सब्ज़ी। और ख़ास करके सर्दियों के मौसम में ज़्यादा हरा प्याज मिलता है, गर्मियों में कम मिलता है, लेकिन सर्दियों के मौसम में बहुत ही ज़्यादा ये मिलता है। तो आप ज़रूर खाएं बनाकर। तो बस प्याज मिक्स होने के बाद इसमें फ्राई किया हुआ हम आलू डाल लेंगे और दोनों को अच्छी तरीके से हम चलाते हुए मिक्स कर लेंगे। अब क्या है, सब्जी को पकाने के लिए थोड़ा सा पानी डालेंगे। तो एक कप के करीब हम पानी इसमें डाल लेते हैं और फिर से हम इसे चलाकर मिक्स कर लेते हैं, यानी मिला लेते हैं। तो देख सकते हैं पानी की क्वांटिटी। तो बस इसमें अब हम नमक डालेंगे स्वाद अनुसार। पहले भी थोड़ा नमक डाले थे, इसलिए आप अपने अकॉर्डिंग कम ज़्यादा कर लेना, जितना आप नमक खाना पसंद करते हैं आप अपने हिसाब से ही डालें। नमक डालने के बाद अच्छी तरीके से फिर से हमें इसे मिक्स कर लेना है। अच्छी तरीके से इस तरीके से मिक्स करने के बाद फिर हम इसे पकाएंगे। तो ढक देते हैं क्योंकि सब्जी में बॉयल आना भी स्टार्ट हो गया है। तो इसे हाई मीडियम फ्लेम पर ही पकाएंगे कुछ मिनट तक, जब तक कि हमारा सब्जी पक ना जाए। तो जब हमारी सब्जी पक जाएगी और इसकी कंसिस्टेंसी आप देख सकते हैं, तो मैं थोड़ी ग्रेवी वाली बना रही हूँ लटपटी सी। तो बस मेरे लिए सही है, ये न ज़्यादा ग्रेवी है ना ज़्यादा कम है, बस आलू को चेक कर लेंगे हमारा आलू पका भी है या नहीं, क्योंकि प्याज, हरी प्याज तो बहुत ही जल्दी पक जाती है। और चम्मच की सहायता से इस तरीके से मैश कर लेंगे। तो देख सकते हैं आलू हमारी अच्छी तरीके से पक चुकी है, या फिर आलू को फोड़ कर देख लें, हाथों से दबा कर या चम्मच की सहायता से दबा कर देख सकते हैं। तो अच्छे तरीके से सब्ज़ी पक गई है। तो इसमें हम डालेंगे थोड़ा सा फ्रेश कटा हुआ हरा धनिया और फिर से एक बार चलाकर मिक्स कर लेंगे। तो ग्रेवी भी सही है इसका, ना ज़्यादा पतला है और ना ज़्यादा थिक है, और सब्ज़ी भी हमारी अच्छी तरीके से पक गई है। तो हम इससे ज़्यादा नहीं पकाएंगे, बस इस तरीके से चलाकर एक बार मिक्स कर लेते हैं और फिर हम गैस की फ्लेम को बंद कर देंगे, ढककर गैस की फ्लेम को बंद कर देंगे और इसे हम चूल्हे से नीचे उतार लेते हैं और सब्जी को हम कुछ मिनट के लिए सेट होने के लिए रख देते हैं। और देख सकते हैं कुछ मिनट बाद हम इसे ढक्कन हटाकर चेक करेंगे और देखिए हमारी यमी सी टेस्टी सी सब्जी बिल्कुल बनकर तैयार है। इसका कलर भी बिल्कुल परफेक्ट आया है। तो ये देखिए मैं चलाकर भी दिखा देती हूँ, ये देखिए है ना, बहुत ही लाजवाब और टेस्टी बनकर तैयार हुई है। तो चलिए फटाफट से गर्मा गर्म आप इसे चावल या रोटी के साथ ले सकते हैं। तो आपको जिस चीज़ के साथ पसंद आए उस चीज़ के साथ आप खा सकते हैं। ये सब्ज़ी रोटी, चावल या पराठा किसी भी चीज़ के साथ खा सकते हैं, पूड़ी के साथ भी खा सकते हैं। तो जैसा आपको अच्छा लगे वैसा खाइए, बनाइए, पकाइए और बताइए कि आप लोगों की ये सब्ज़ी कैसी बनी। अगर ये मेरी वीडियो अच्छी लगी हो तो मेरे चैनल को लाइक, सब्सक्राइब और शेयर ज़रूर कीजिएगा और इसी तरह हमारे वीडियो पर बने रहिएगा। तो मैं तो खाना स्टार्ट कर दी हूँ, तो फटाफट से आप लोग भी ये रेसिपी ज़रूर ट्राई कीजिएगा और कमेंट बॉक्स में ज़रूर से ज़रूर बताइएगा कि आप लोगों की सब्ज़ी कैसी बनी। तो ये लीजिए, आप लोग भी फटाफट से खा लीजिए।